हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel today's study classes में। दोस्तों, आज हम खंड आ प्रतिभा पर्व मूल्यांकन वर्कशीट 2021-2022 कक्षा आठ विषय हिंदी करेंगे। यहाँ विद्यार्थी को अपना नाम लिखना है और यहाँ विद्यार्थी को अपने पिता का नाम लिखना है, यहाँ अपने विद्यालय का नाम लिखना है और यहाँ विद्यार्थी को अपनी कक्षा आठ लिखना है, ठीक है। तो चलिए दोस्तों, वर्कशीट प्रारंभ करते हैं। यहाँ दिया है बहुविकल्पीय प्रश्न, प्रश्न क्रमांक एक से आठ। निर्देश, दी गई सूचना के आधार पर प्रश्नों के सही उत्तर वाले विकल्प पर गोल घेरा बनाइए और लिखिए। इसमें एक सूचना दी गई है, इसको हमें पढ़ना है। सबसे पहले यात्रा कार्यक्रम की सूचना, दिनांक पाँच बारह दो हज़ार उन्नीस, स्थान गुना। यात्रा हेतु सभी बच्चे छः बारह दो हज़ार उन्नीस को दिन के ग्यारह बजे तक गुना रेलवे स्टेशन पर पहुँचे। गुना से बड़ोदरा जाने वाली रेलगाड़ी साबरमती एक्सप्रेस गुना स्टेशन पर दिन के ठीक बारह बजे पहुंचेगी। सभी बच्चे रेलगाड़ी में शिक्षकों के साथ एस चार कोच में बैठेंगे। रेलगाड़ी में खिड़की से अपने शरीर का कोई भी अंग बाहर न निकालें। सभी को शिक्षकों के निर्देशों का पालन करना जरूरी है। दिनांक आठ बारह दो हज़ार उन्नीस को यात्रा की वापसी शिवपुरी होगी। सभी बच्चे अपने साथ एक दिन का भोजन, एक चादर, पानी की बोतल, दो जोड़ी पहनने के कपड़े साथ लेकर आए। चलिए दोस्तों, इसका पहला प्रश्न करते हैं। इसका पहला प्रश्न है, खिड़की से शरीर का कोई अंग बाहर क्यों नहीं निकलना चाहिए? तो इसका उत्तर है, अंगों को चोट लग सकती है। तो यहाँ हम लिख सकते हैं ऑप्शन डी, अंगों को चोट लग सकती है। ठीक है, दूसरा प्रश्न है, किस वाक्य में चादर का शुद्ध बहुवचन शब्द प्रयोग किया गया है? इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए। ठीक है, तो हम यहाँ लिख सकते हैं मोहन बाजार से चादरें खरीद कर लाया। ठीक है, तीसरा प्रश्न करते हैं, छात्र किसके साथ यात्रा पर जा रहे थे? तो इसका उत्तर है ऑप्शन बी, यहाँ हम लिख सकते हैं अपने शिक्षकों के साथ। ठीक है, चौथा प्रश्न करते हैं, यात्रा में ले जाने वाले सामान की कौन सी सूची सही है? तो इसका उत्तर है ऑप्शन सी, चादर, कपड़े, पानी की बोतल। ठीक है, तो यहाँ हम लिख सकते हैं चादर, कपड़े, पानी की बोतल। ठीक है दोस्तों, अब हमें एक पोस्टर दिया है, इसके बारे में हमें कुछ प्रश्नों के उत्तर देना है। यहाँ दिया है निर्देश, पोस्टर देखकर प्रश्नों के उत्तर में सही विकल्प पर गोला लगाइए। यह पोस्टर विश्व पर्यावरण दिवस पर दिया गया है। ठीक है, इसके आधार पर हमें प्रश्नों के उत्तर करना है, तो चलिए करते हैं। पांचवा प्रश्न, प्रकृति से जितना हम लेंगे उसका दोना हम वापस भी करेंगे, क्योंकि? तो इसका उत्तर है ऑप्शन सी, इससे प्रकृति समर्थ और दुनिया जीने योग्य बनेगी। ठीक है, तो हम यहाँ लिख सकते हैं इससे प्रकृति समर्थ और दुनिया जीने योग्य बनेगी। ठीक है, प्रश्न नंबर छः करते हैं, विश्व पर्यावरण दिवस मनाने का क्या कारण है? इसका उत्तर है ऑप्शन बी, प्रकृति संरक्षण के प्रति जागरूकता। तो हम यहाँ लिख सकते हैं ऑप्शन बी, प्रकृति संरक्षण के प्रति जागरूकता। ठीक है, प्रश्न नंबर सात करते हैं, पोस्टर में दिया गया चित्र किस बात का प्रतीक है? तो इसका उत्तर है ऑप्शन बी, प्रकृति बचाने का। तो हम यहाँ लिख सकते हैं ऑप्शन बी, प्रकृति बचाने का। ठीक है, प्रश्न नंबर आठ करते हैं, विश्व पर्यावरण दिवस मनाते हैं। इसका उत्तर है ऑप्शन डी। तो हम यहाँ लिख सकते हैं पूरे विश्व में। ठीक है, लघु उत्तरीय प्रश्न, प्रश्न क्रमांक नौ से तेरह। निर्देश, नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर लिखिए। प्रश्न नंबर नौ, रहीमन पानी राखिए बिन पानी सब सून, पानी गए ना उबरे मोती मानुस चून। तो यह दिया है, उपरोक्त पंक्तियों में पानी शब्द मोती और मानुस के लिए किस अर्थ में प्रयुक्त किया गया है? इसका उत्तर है मोती के लिए पानी यानी चमक दमक। दूसरा है मानुस के लिए मनुष्य, मनुष्य का पानी उसकी इज्जत है। ठीक है, प्रश्न नंबर दस, उपयुक्त प्रश्न क्रमांक नौ की पंक्तियां किस छंद की हैं? छंद का नाम और उसकी विशेषताएं लिखिए। इसका उत्तर है यह पंक्तियां दोहा छंद की हैं। दोहा अर्धसममात्रिक छंद होता है। यह दो पंक्ति का होता है। इसमें चार चरण माने जाते हैं। इसमें विषम चरणों प्रथम व तृतीय में तेरह तेरह मात्राएं एवं सम चरणों द्वितीय व चतुर्थ में ग्यारह ग्यारह मात्राएं होती हैं। ठीक है, प्रश्न नंबर ग्यारह करते हैं, पत्र कितने प्रकार के होते हैं? संबंधियों को लिखे पत्र किस प्रकार में आते हैं? इसका उत्तर है पत्र दो प्रकार के होते हैं। पहला है औपचारिक पत्र और दूसरा है अनौपचारिक पत्र। ठीक है, संबंधियों को लिखा जाने वाला पत्र अनौपचारिक पत्र कहलाता है। ठीक है दोस्तों, प्रश्न नंबर बारह करने से पहले जिन लोगों ने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा, जिससे अगली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचेगा।
चलिए प्रश्न नंबर बारह करते हैं। वह मन ही मन बड़े देव को मानने लगी। बड़े देव मेरे बाबा को बचा लेना, उनका प्यास के मारे बुरा हाल है, पानी नहीं मिला तो वे मर जाएँगे। उपयुक्त अनुच्छेद में उचित स्थान पर उचित विराम चिन्ह लगाकर पुनः नीचे लिखिए। तो आप इस प्रश्न को इस प्रकार से लिख सकते हैं। यहाँ हमने लिखा है, वह मन ही मन बड़े देव को मानने लगी, बड़े देव मेरे बाबा को बचा लेना, उनका प्यास के मारे बुरा हाल है, पानी नहीं मिला तो वे मर जाएँगे। तो आप इस उत्तर को इस प्रकार से लिख सकते हो और उचित विराम चिन्ह लगाकर अपनी पुस्तिका में लिख सकते हो। ठीक है, प्रश्न नंबर तेरह करते हैं। डॉक्टर अब्दुल कलाम को मिसाइल मैन क्यों कहा जाता है? इसका उत्तर है, डॉक्टर अब्दुल कलाम एक भारतीय एयरोस्पेस वैज्ञानिक थे और अग्नि और पृथ्वी मिसाइलों के विकास और संचालन में अहम भूमिका निभाई थी। उन्होंने उन्नीस में भारत के पोखरण टेस्ट में एक बड़ा संगठनात्मक रोल अदा किया। यही कारण है कि उन्हें मिसाइल मैन के रूप में जाना जाता है। चलिए दोस्तों, दीर्घ उत्तरीय प्रश्न करते हैं। प्रश्न क्रमांक चौदह से सोलह। प्रश्न क्रमांक चौदह, निम्नलिखित गद्यांश को पढ़कर उसके नीचे लिखे प्रश्नों के उत्तर लिखिए। दोस्तों, यहाँ आपको एक गद्यांश दिया है। सबसे पहले आपको इसको पढ़ना है, फिर इसके आधार पर आपको कुछ प्रश्नों के उत्तर देना है। इसका पहला प्रश्न है, उपयुक्त गद्यांश का उचित शीर्षक लिखिए। तो इसका उत्तर है सफलता। इस गद्यांश का उचित शीर्षक है सफलता। ठीक है, दूसरा प्रश्न करते हैं, इस गद्यांश का अर्थ अपने शब्दों में लिखिए। तो दोस्तों, इस गद्यांश का अर्थ हमने अपने शब्दों में इस प्रकार से लिखा है, कुछ मनुष्य ऐसे होते हैं जो यह सोचते हैं कि वे सफलता प्राप्त नहीं कर सकते क्योंकि भाग्य उनके विपरीत है। इस तरह की उनकी विचारधारा भी उन्हें सफलता प्राप्त करने में रुकावट डालती है और वे असफल हो जाते हैं। वे अपनी भावनाओं में भी सफल नहीं हो पाते, उन्हें विजय का मार्ग दिखता ही नहीं है। इसका कारण यह है कि वे अपनी सफलता और विजय के विषय में पूर्णतः निराश हो चुके होते हैं। उन्हें अपनी क्षमता पर भरोसा ही नहीं होता है।
चलिए दोस्तों, प्रश्न क्रमांक पंद्रह करते हैं। अपराजिता पाठ के अनुसार डॉक्टर चंद्रा को अपराजिता क्यों कहा गया है? इसका उत्तर है, अपराजिता पाठ के अनुसार डॉक्टर चंद्रा को अपराजिता इसलिए कहा गया है क्योंकि डॉक्टर चंद्रा ने पक्षाघात से पीड़ित होने के बावजूद भी अपने जीवन को एक चुनौती की तरह लिया और उन्होंने पराजय स्वीकार नहीं की। वह जीवन में संघर्ष करती रही और उन्होंने अपने प्रयासों को जारी रखा और उच्च शिक्षा प्राप्त कर डॉक्टरेट की डिग्री प्राप्त की। चलिए दोस्तों, प्रश्न क्रमांक सोलह करते हैं। छोटा नागपुर क्षेत्र में अंग्रेजों के विरोध में हुए आंदोलन में शहीद बिरसा मुंडा की भूमिका को लिखिए। तो इसका उत्तर है, मुंडा एक जनजातीय समूह था जो छोटा नागपुर पठार झारखंड निवासी था। बिरसा जी को 1900 में आदिवासी लोगों को संगठित देखकर ब्रिटिश सरकार ने आरोप में गिरफ्तार कर लिया गया तथा उन्हें दो साल की सज़ा दी गई थी और अंत में 9 जून 1900 को लगभग सुबह आठ बजे अंग्रेजों द्वारा उन्हें जहर देने के कारण उनकी मौत हो गई। तो आप इन उत्तरों को अपनी पुस्तिका में इस प्रकार से लिख सकते हो। दोस्तों, प्रतिभा पर्व मूल्यांकन वर्कशीट 2021-2022 के सभी पेपरों को पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि अगली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। धन्यवाद दोस्तों।